Hey guys, welcome back to another video. और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं एक टैबलेट का review करूंगा जो कि अभी आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हो, टैबलेट ginette 35। दोस्तों ये जो ginette 35 tablet है, मैं इसका use, dose, side effects, precautions, composition and video का एंड पे इस ginette 35 tablet का review करूंगा कि इसका कोई इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों ये वीडियो अगर आप पूरा देख लोगे तो ये जो ginette 35 tablet है इसके ऊपर आपको एक कंप्लीट एंड ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो ginette 35 tablet है ये 21 टैबलेट्स का पत्ता में मिलता है, कीमत है 358 रुपये। और दोस्तों इसे जो कंपनी बनाती है, कंपनी का नाम है सिप्ला लिमिटेड। दोस्तों ये उसके कंपनी। आप बात करें उसके कंपोजिशन की, क्या केमिकल सॉल्ट से दवा को तैयार किया गया है, तो दोस्तों इसका हर एक टैबलेट में है एथिनिल एस्ट्राडियोल 0.035 mg जो कि एक एस्ट्रोजन हार्मोन है, प्लस सिप्रोटेरॉन 2 mg जो कि एक एंटी एंड्रोजन हार्मोन है। तो दोस्तों ये इसका कॉम्पोजिशन। आप बात करें इसका यूज़ कि कहाँ कहाँ इस ginette 35 tablet का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों इसका एक नंबर पर यूज़ किया जाता है PCOS और PCOD को ठीक करने के लिए। दोस्तों PCOS का फुल फॉर्म होता है polycystic ovarian syndrome and PCOD का फुल फॉर्म होता है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज, जो कि दोनों ही एक ही चीज़ है। तो जो अभी आपके स्क्रीन पर आपको दो पिक दिखाई मिल रहा है, इसमें एक नॉर्मल ओवरी है और एक में सिस्ट वाला ओवरी है। दोस्तों जो ओवरी के अंदर जो छोटा छोटा पानी भरा हुआ सैक जैसा सिस्ट होता है उसी को PCOS और PCOD कहा जाता है, पहला यूज। दूसरा दोस्तों इसका यूज़ किया जाता है हर्सुटिज्म को ठीक करने के लिए। दोस्तों हर्सुटिज्म महिलाओं की उस अवस्था को कहा जाता है जिस अवस्था में महिलाओं का आवाज़ में बदलाव आ जाता है, यानी आवाज़ में भारीपन आता है, एक्ने एंड पिंपल्स आना शुरू होता है, ब्रेस्ट में, फेस में एबनॉर्मल हेयर ग्रोथ होना स्टार्ट होता है, ब्रेस्ट डेवलपमेंट रुक जाता है। यानी एक वर्ड में कहा जाए अगर महिलाओं में मर्दाना वाला सिम्टम्स आना शुरू हो जाए तो उसी को हर्सुटिज्म कहा जाता है, तो वहाँ पर भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। नेक्स्ट दोस्तों इसका यूज़ किया जाता है इरेगुलर पीरियड्स को ठीक करने के लिए। तो यानी दोस्तों आपका पीरियड अगर इरेगुलर है, कभी महीने में दो बार हो जा रहा है, कभी एक दो महीने बाद हो रहा है, तो उस कंडीशन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों इसका यूज़ किया जाता है as a birth control pill. दोस्तों ये जो दवा है आपका ginette 35 tablet, ये एक बर्थ कंट्रोल पिल के रूप में भी काम करता है। अगर आप इसे ले रही हो तो आपको अलग से कोई और बर्थ कंट्रोल पिल लेने का कोई जरूरत नहीं है। तो वैसे कुछ यूजेस। आप बात करें इसका डोज की, कौन सा डोज में इस टैबलेट का एडवाइस किया जाता है। दोस्तों इसका जो डोज चलता है वो डिपेंड करता है कि मरीज किस पर्पस में दवा और किस कंडीशन में दवा को ले रही है। फिर भी मैं आपको एग्जाम्पल के लिए डोज बता दे रहा हूँ। अगर इसे आप PCOD का ट्रीटमेंट के लिए ले रहे हो तो इसका डोज चलता है पीरियड का पहला दिन, तीसरा दिन एंड पांचवा दिन। डॉक्टर टू डॉक्टर वेरी करता है, कोई पहला दिन से शुरू करता है, कोई तीसरा दिन से, कोई पांचवा दिन से, कहीं से भी शुरू कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मान लीजिए आप अगर पीरियड का पांचवा दिन से दवा शुरू कर रही हो, ठीक है, तो उस दौरान जिसका डोज चलता है रोजाना एक टैबलेट रात को खाने के बाद लगातार 21 दिन तक। पीरियड का पांचवा दिन से रोजाना एक गोली रात को खाने के बाद लगातार 21 दिन तक, 7 दिन गैप करना होता है। 7 दिन के बीच में आपका पीरियड आना होता है। इनके साथ 7 दिन के अंदर पीरियड ना आए तो फिर आप आठवां दिन से दवा स्टार्ट कर सकते हो, कोई असुविधा नहीं होगा। तो कुछ डोजेज। आप बात करते हैं साइड इफेक्ट। दोस्तों साइड इफेक्ट्स के रूप में nausea, vomiting, headache, abdominal pain, Vaginal spotting, breast pain, breast tenderness, vaginal spotting, weight loss, weight gain, से कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स आपको दिखाई मिल सकता है। तो कुछ साइड इफेक्ट्स। आप बात करें प्रिकॉशंस यानी सावधानी कि प्रेगनेंसी एंड लैक्टेशन में इसका इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों प्रेगनेंसी में इसका इस्तेमाल गलती से ना करें, लैक्टिव मदर सावधानी के साथ कर सकते हैं, कोई असुविधा नहीं होगा। तो कुछ सावधानी। आप बात करें इसका रिव्यू यानी ये जो ginette 35 tablet है इसका रिजल्ट कैसा है। तो दोस्तों जहाँ जहाँ पे मैंने इसका यूजेस बताया उस जगह पर अगर आप इसका इस्तेमाल कर रहे हो तो इसका रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में आपको यही जानकारी देना था। वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि ऐसे ही आगे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।